तीन सौ पैंसठ सवाल जिनके जवाब आपको जगाएं। सवाल, सत्य की समझ के साथ नवरात्र उत्सव कैसे मनाएं? मन के विकारों पर विजय कैसे प्राप्त करें? जानें सूक्ष्म विकारों से मुक्ति और मन पर विजय प्राप्ति का रहस्य। Celebrate Navratri with the right understanding of truth. How to overcome the vices of the mind. Discover the secret of achieving freedom from subtle vices of the mind.
एक इंसान का पांच का नोट कीचड़ में गिर गया, अब वो क्या करता है, सौ का नोट भी डाल देता है कीचड़ में और फिर कीचड़ में जाकर दोनों नोट लेकर आता है। ऐसा क्यों करता है कि यदि सिर्फ पांच के नोट के लिए मैं जाऊंगा कीचड़ में, कोई देख लेगा, क्या सोचेगा, पांच रुपए के लिए कीचड़ में जा रहा है। अभी बोलेगा नहीं एक सौ पांच रुपए थे। एक इमेज होती है कि ये पर्सन की जो छवि है, आत्म छवि है लोगों के अंदर, अरे ये पर्सन तो ऐसा है, ग्रेट है, और ये पांच रुपए के लिए कीचड़ में जा रहा, इतना तुच्छ है क्या? तो ऐसा कोई न सोचे तो चुपचाप सौ का नोट भी डाल देता है। अहंकार क्या करवा सकता है, एक छोटे उदाहरण से समझा तो अपने जीवन में देखेंगे कि हम क्या कर रहे हैं। जब ये कर रहे हैं तो याद आएगा कि मैं किसको बचा रहा हूं, रावण के किस चेहरे को बचा रहा हूं, और उसको क्या बचा कर मिलने वाला है। दशहरा कभी मनाया नहीं जा सकता, उसको अगर आप संभालोगे दिवाली कभी मना नहीं पाओगे। वाकई दिवाली मनाना चाहते हो, दशहरा मनाना चाहते हो, विजयदशमी मनाना चाहते हो, तो इस रावण को सामने लाना है, उसका वध समझ के साथ करना है, बिना रक्तपात उसका वध हो सकता है।
नवरात्र उत्सव किस बात का प्रतीक है?
चार तरह के इंसान दिखाई देते हैं। एक जो बंद और मंद होते हैं, बंद और मंद, शांत। दूसरे जो उग्र अग्र होते हैं, उग्र और अग्र होते हैं। तीसरे पहले प्रकार से ही हैं, जो बंद है मंद है मगर अच्छे हैं।
और तीसरे में वे लोग भी आते हैं जो बंद है, मंद है, मगर बुरे हैं। चौथे प्रकार में जो अग्र है, उग्र है, अच्छे हैं, और जो अग्र उग्र हैं, बुरे हैं। अग्र है, उग्र है, बुरे हैं, यानी ये लोग राक्षसी प्रवृत्ति के हैं, असुर प्रवृत्ति के हैं। ऐसे लोगों को मारने के लिए विशेष एमएसवाइज तैयार होते हैं उनका वध करने के लिए, उनको मारने के लिए, जो अग्र है, उग्र है, बुरे हैं, और उनको मारने के लिए जो उग्र है, अग्र है, अच्छे हैं। काली माता का प्रतीक दुर्गा, ऐसे चित्र जब आप देखते हैं तब क्या याद आता है, किस तरह की युद्ध होती है, किन लोगों पर अत्याचार होता है। जो बंद है, मंद है, अच्छे हैं, उन पर अत्याचार होता है उन लोगों के द्वारा जो उग्र है, अग्र है, बुरे हैं। जो उग्र अग्र बुरे हैं वो सहयोग लेते हैं जो बंद मंद बुरे हैं, जो बंद मंद बुरे हैं, जो ऐसे लोगों का सहयोग करते हैं जो उग्र अग्र बुरे हैं। यानी एक टीम तैयार होती है, ऐसे लोगों की एक टीम तैयार होती है, कंपनी तैयार होती है, और ये लोग अत्याचार करते हैं जो बंद मंद, यानी जो बता नहीं पाते, अपनी समस्या बोल नहीं पाते, चुपचाप अपना जीवन जीते रहते हैं। तो ऐसी टीम, ऐसी असुरों की सेना को मारने के लिए उग्र अग्र अच्छे एमएसवाई जो आए, उन्होंने उनका संहार किया। तो माता काली, माता दुर्गा, इस तरह के रूप सामने आए। ये कहानियों में आप सुनते आए हैं। कहानियाँ सिर्फ कहानियाँ नहीं होती, कुछ सिखाने के लिए, कुछ बताने के लिए।
कि हम किन लोगों के बीच में रह रहे हैं। अगर हम बंद है, मंद है, तो हमें कौन से गुण अपने अंदर लाने हैं। दुर्गा माता, अम्बे माता की पूजा करनी है तो हमें क्या करना होगा, किस युद्ध का ऐलान करना होगा और वो युद्ध कितने दिनों में समाप्त होनी चाहिए। नौ दिन में समाप्त हो सकती है। नवरात्रा मनाया जाता है जब, तो किस बात की तैयारी होती है? लोग तैयारी करके नवरात्रा मना तो लेते हैं, जो बाहर बाहर से दिखाई देता है। घट स्थापना भी हो गई और अष्टमी भी हो गई, विजयदशमी भी हो गई, Garba भी हो गया, डांडिया भी हो गया, मगर इसके साथ जो होना चाहिए था आज वही नहीं हो रहा, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं कि ये त्योहार आत्म साक्षात्कार का त्योहार है। विजयदशमी विकारों पर विजय। किस तरह के विकार, किस तरह के असुर, किस तरह के राक्षस जो हमारे अंदर ही हैं, उन्हें खत्म करना है। उन्हें खत्म करना है तो हमारे अंदर और भी कुछ है जिसे जागृत करना है। जागरण उसी के लिए माता का किया जाता है कि हमारे अंदर जागरण हो और सारे असुरों का विनाश हो। शुंभ हो, निशुंभ हो, भैरव बलि हो, महिषासुर हो, रावण हो, कंस हो, दुर्योधन हो, हिरण्यकश्यप हो, कई तरह के नाम आप सुनते आए हैं, मगर ये नाम क्या बता रहे हैं? मन के कौन से रूप के बारे में बता रहे हैं? और हमारे अंदर जो विकार हैं, राक्षस है, उनसे कैसे युद्ध करनी चाहिए।
सही मायने में नवरात्रि कैसे मनाएँ? देवियाँ किस बात का प्रतीक हैं? कहानियाँ हमें सत्य के कौन से संकेत देती हैं?
नवरात्रा उत्सव कैसे मनाएँ? सही माने में मनाना चाहते हैं जो लोग, वे इस दिवस को निमित्त बनाते हैं ताकि ये नौ दिन उनके लिए बड़ा काम करे। दसवां दिन दशमी विजयदशमी बन जाए। वह होने के लिए समझना होगा पहले लोग क्या कर रहे हैं और क्या होना चाहिए।
तीन तीन देवियां क्या बता रही है? तीन देवियां दुर्गा है या लक्ष्मी है, Saraswati है, क्या इतनी ही देवियां हैं? देवियां तो 108 बताई गई है और 108 भी कम करके बताई गई है। भारत में 33 करोड़ भगवानों के चित्र आपको मिल सकते हैं। ये क्या इशारा है? ये इशारा है कि इतने सारे लोग सेल्फ रियलाइज्ड हुए हैं, इतने शरीरों में वह घटना हुई है जिसे आत्म साक्षात्कार कहा जाता है। क्योंकि जहां पर वह क्लियरिटी आई, उन्होंने कुछ बताने के लिए, समझाने के लिए जो शब्दों में नहीं आता, रूप में नहीं दिखाया जा सकता, उसे बताने के लिए कोशिश की कहानियों के द्वारा, रूप के द्वारा, मूर्ति के द्वारा। 10 हाथ दिखा दिए तो कुछ बताने के लिए, दशमी मनाने के लिए किस तरह के काम हमें करने हैं, कौन से हथियार इन हाथों में रखने हैं, ब्रह्मास्त्र क्या है, तेज समझ क्या है, उस समझ से कैसे राक्षसों को नष्ट किया जा सकता है, सही तरीका पता हो तो ही हम फायदा ले सकते हैं। तो हमें समझना है, आज मौका है तो इसके पीछे क्या पर्पस था। 108 देवियां, 108, इसको जोड़ दिया एक प्लस जीरो एक प्लस आठ, तो 9 देवियां बताई गई। तो आज मौका है इसको समझे कि पहले 3 दिन दुर्गा काली की पूजा हुई, फिर लक्ष्मी की पूजा हुई, अंत में Saraswati की पूजा हुई। अंत में ही क्यों रखा गया Saraswati को, ज्ञान की देवी को? ठीक आत्म साक्षात्कार के पहले क्या होता है, किस तरह का Tejgyan हमारे अंदर प्रकट होता है, ये बताने के लिए कुछ इशारे हैं। तो अब हमने समझा है कि ये देवियां हकीकत में इशारा उस सत्य का कर रही है जिसको शब्दों में नहीं लाया जा सकता, रूप में नहीं लाया जा सकता, प्रयास किया जा सकता है। जो लोग तैयार हैं वे ही इशारा पकड़ सकते हैं। बाकी लोग कहानी सुनकर होगा कुछ ऐसा सोचकर आगे बढ़ जाते हैं। बच्चे को जब आप बताते हैं ये शब्द पढ़ो तो वो पढ़ नहीं पाएगा क्योंकि छोटा है। उसको पहले स्पेलिंग सिखानी होगी, अल्फाबेट सिखानी होगी।
जी ओ डी गॉड होता है ये वो नहीं समझेगा। उसके सामने आप जी ओ डी लिखोगे तो वो ऐसे ही पढ़ेगा जी ओ डी। आप कहोगे इसको गॉड करके पढ़ो, वो बोलेगा ये गॉड कैसे, ये गॉड कैसे हुआ? तो आपको एक चित्र बनाना पड़ता है और उसको बताना पड़ता है ये गॉड है, ये ईश्वर है, और बाद में फिर स्पेलिंग लिखनी होती है उसके नीचे, और उसको कहा जाता है पढ़ो। वो पढ़ता है जी ओ डी, आप कहते हो ये जी ओ डी है, और ये ऊपर क्या है, बोलता है गॉड है, तो ये भी गॉड है, ऊपर गॉड है तो ये भी गॉड है। तो धीरे धीरे वो बात उसको कहीं क्लिक होती है कि ये शब्द मिलकर एक शब्द बनता है। जब तक वह बात उसे स्ट्राइक नहीं होती, छूती नहीं है वो बात, वो पहले एक बार छू गया तो फिर वो और शब्द चाहता, मुझे और शब्द दो, मुझे और चेहरे दो, ईश्वर के और क्या क्या चेहरे, ताकि उसमें से मैं वह बात पकड़ूं। बाद में उसे मजा आने लगा, पर जब तक वो पकड़ा नहीं है तो वो ऐसे ही पढ़ता, ए पी पी एल ई पढ़ता, एप्पल नहीं पढ़ता, ए पी पी एल ई ऐसा ही बोलता है। समझ आने के बाद कहता अभी कोई भी कठिन शब्द दो, अब मैं पढ़ पाऊंगा। अब उसे कोई दिक्कत नहीं है, आकार बताओ कि न बताओ, निराकार में बताओ न बताओ, वो कहता है अभी दोनों का पर्पस समझ में आ गया, अब झगड़ा करने की आवश्यकता नहीं है। ये झगड़े क्या बता रहे हैं कि आधा ज्ञान खतरनाक है। दोनों आकार को मानने वाले, निराकार को मानने वाले, दोनों का लक्ष्य एक ही है। एक ही फिल्म देख रहे, इंटरवल के पहले की फिल्म और इंटरवल के बाद की फिल्म, मगर बीच में जो खाली समय मिला उसमें होता है झगड़ा कि मेरी फिल्म श्रेष्ठ है, मेरी फिल्म श्रेष्ठ है। तो उनको बताया जाता है कि एक ही थिएटर में हो, एक ही फिल्म देख रहे हो, शिव में ही सब कुछ बिठाने की कोशिश की गई, शिव की एक मूर्ति के साथ। तो ये समझाने के लिए उसको अर्धनारीश्वर का चेहरा भी दिया, पार्वती भी जोड़ दी, पार्वती उसकी शक्ति है, शिव बीज है। शिव महाकाली के पांव के नीचे दिखाया, शिव बीज है, बीज दिखता नहीं है, वृक्ष दिखता है, वृक्ष उसकी शक्ति है, बीज जमीन के अंदर है। शिव असली सत्य जो है वो छुपा हुआ है, ढका हुआ है, गुप्त है, और जो प्रकट रूप है माता का वो दिखाया गया। यानी ये कहानियां बता रही है कि असली अर्थ समझो, और वो कहानियों में जो राक्षस दिखाया जा रहा है वो बताया जा रहा है कि तुम्हें अपने अंदर के राक्षसों से कैसे लड़ना है, असली अर्थ आपको समझना है, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो ऐसे अलग अलग रूप बताए और फिर शिव के साथ पार्वती जोड़ी तो ब्रह्मा के साथ Saraswati जोड़ दी, विष्णु के साथ लक्ष्मी जोड़ दी। बात वही समझाने के लिए। अलग अलग चेहरे क्यों? क्योंकि किसी को कोई रूप भाता है, किसी को कोई और रूप भाता है। कोई कृष्ण का पुजारी, कोई हनुमान की पूजा करता है। किसी को माता के रूप में ईश्वर की कल्पना ज्यादा अच्छी लगती है, माँ हृदय के ज्यादा नजदीक है, तो कुछ लोगों के लिए उस रूप से भी वही बात समझाने का प्रयास किया गया है। हर तरीके के लोगों के साथ कुछ किया जाए समझाने के लिए, बताने के लिए। तो फिर तीनों देवों ने भी क्या किया, किन देवियों का निर्माण हुआ, तो दुर्गा का निर्माण हो गया एक दुर्गम काम करने के लिए, दुर्गम काम, कठिन काम करने के लिए। तिलोत्तमा का, ये अलग अलग नाम आए, अम्बे नाम आया तो कहीं पर कोई ज्यादा पॉपुलर हुआ नाम, कहीं पर कौन सा, तो उन नामों से जाना जाता है। एक ही चीज के बारे में बताया जा रहा है, हर कहानी के पीछे एक ही सत्य की यात्रा बताई जा रही है। यानी ये सब उन लोगों के लिए बनाया गया जो सत्य में स्थापित होना चाहते थे। तो दुर्गा का निर्माण हुआ, दुर्गा ने राक्षसों को मारना शुरू किया। राम से भी दुर्गा की पूजा करवाई गई थी रावण को मारने के पहले। कहानियां तो बहुत सारी बनी है। तो दुर्गा उन राक्षसों का संहार करने के लिए बनाई गई और काली उसका उग्र रूप, यानी दुर्गा ने फिर अपने आप को काली में बदला। देखो, एक ही चीज के गुण लोगों को समझाने के लिए एक दूसरा रूप देना पड़ा। बताना यह था कि दुर्गा ने उग्र रूप धारण किया, मगर नहीं समझ में आएगा तो चलो इसका अवतार लिया, इसका अवतार लिया, ऐसा बताया जाएगा। तो वो काली बन गई और काली बनकर महिषासुर को खत्म किया, रक्त बीज को खत्म किया, शुंभ निशुंभ को खत्म किया, सेना नायक को खत्म किया। तो ये समझाने के लिए उसके रूप का चित्रण किया गया है कि वो रक्त चाट लेती है, रक्त चाट लेती है, हाथ में खप्पर भी रखेंगे, बड़ी लंबी जुबान दिखाएंगे, कुछ समझाने के लिए, कुछ बताने के लिए।
कि कैसे अगर रक्त नीचे गिरा रक्त बीज का तो एक नया राक्षस तैयार होता है। एक नया राक्षस तैयार हुआ, फिर उसको मारना है, उसका रक्त तो गिरेगा जमीन पर, जमीन मिली नहीं कि पौधा आएगा, गलत बीज डाला तो कांटों का पेड़ आएगा, आने ही वाला है। कर्म करते हुए ऐसे कैसे काम करे कि उसके फल से हम मुक्त हो जाएं। मुक्ति कैसे मिलेगी? अगर कर्म बंधन बनते ही गया तो मुक्ति नहीं मिलने वाली। ये बताने के लिए महाकाली का रूप बताया गया है। इन कहानियों में एक ही चीज डाली गई थी, बाकी तो व्यक्ति ने कल्पना के द्वारा जोड़ दी कि काली माता इससे खुश होती है। कैसे खुश होगी? अगर सही समझोगे कि काली माता कब खुश होगी, जब तुमने अपने राक्षसों को मार दिया, उनका रक्त गिरने नहीं दिया, उनका रक्त नहीं गिराया, कर्म बंधन बना ही नहीं, कर्म हुआ मगर उसके फल से मुक्त रहे। वरना आप जानते ना, इंसान एक कर्म करता है, उसका फल आता है, फल आता है तो फल भुगतते हुए एक नया कर्म हो जाता है। जैसे फल आया, आप बीमार हुए, किसी कर्म के फल से आप बीमार हुए, आप बीमारी में इतनी चिड़चिड़ कर रहे हैं, इतना क्रोध कर रहे हैं, तो नए कर्म बन गए, नए संस्कार, नए पैटर्न बन गए, फिर अभी उनका भी फल आएगा, फिर नया कर्म करो। यानी कब छुटकारा है? छुटकारा तो है ही नहीं। इसलिए जन्मों जन्मों की कल्पनाएं बताई गई कि बहुत जन्म लगेंगे, इतने कर्म तुमने किए हैं, कर्म भुगतते वक्त फिर नए कर्म किए, छुटकारा तो दिखाई देता नहीं। तो कैसे कर्म बंधन से छुटकारा हो? रक्त को गिरने ही नहीं दिया जाए, यानी कर्म इस तरह किया जाए ताकि उसमें मेरा मैं का भाव ही नहीं है। व्यक्ति जब गिर गया तब जो कर्म होगा, जब मैं और मेरा का भाव नहीं है उस कर्म, मेरा कर्म हुआ ही नहीं, तो उसके फल से भी छुटकारा हो गया। कर्म से मुक्त हुए तो फल से भी मुक्त हो गए। उस तरीके से कोई जीवन जी पाया तो ही वो सही दुर्गा का पुजारी है। तो सही अर्थ हम समझ रहे हैं कि कौन सा बीज हमें डालना है, विश्वास बीज हमें कौन सा डालना है, किस तरह का ज्ञान प्राप्त करना है जिससे कर्म बंधन बने ही नहीं।
हमारा मन किस बात का प्रतीक है? कहानी में बताए गए असुर कौन हैं? मन के विकारों पर विजय कैसे प्राप्त करें?
हमारे अंदर राक्षस है तोलू मन, तुलना करने वाला मन हर एक के अंदर है। महिषासुर आधा भैंस का है, आधा इंसान है, आधा जानवर है। ये क्यों बताया गया आधा काला आधा सफेद? ये क्यों दिखाया कि इंसान के अंदर ये है। वहां एक योद्धा भी है और दुर्योधा भी है, एक दुर्योधन भी है, एक योद्धा भी है जो मारेगा राक्षसों को। एक हंस भी है, एक कंस भी है, एक हंस भी है, एक हंस भी है, एक रावण भी है, एक राम जी भी है। हमें कैसे काम करना है? तो राक्षस एक ही चीज का प्रतीक है, वो उस मन का ही प्रतीक है। इसको गिराना है, इसको मारना है। कैसे मारना है वो भी जो बाहर तो युद्ध दिखाई जाएगी, मगर अंदर की युद्ध अलग ढंग से होती है, बिना रक्तपात के, समझ के द्वारा। कोई समझ गया उससे वो कर्म होना बंद हो गया। करना क्या पड़ा? सांप सांप करके डर रहा था, डर का विकार था, उसको बताया गया ये सांप था ही नहीं, वो तो रस्सी थी। एक समझ प्राप्त हुई, हेलीकॉप्टर से देखा, अरे ये तो रस्सी है, वो राक्षस मर गया। डर का राक्षस मर गया। कितने आसानी से ये हो सकता है। तो हमारे अंदर ही वो तुलना करने वाला मन, अच्छा बुरा का लेबल लगाने वाला मन, काली पूंछ सफेद पूंछ लगाने वाला मन, हर घटना में ये अच्छा हुआ ये बुरा हुआ, अच्छा हुआ तो उसमें भी ज्यादा अच्छा हुआ कि कम अच्छा हुआ, बुरा हुआ तो उसमें भी ज्यादा बुरा हुआ कि कम बुरा हुआ, तुलना किए ही जा रहा है, किए ही जा रहा है। तो एक तुलना करने वाला रूप, एक गुस्सा करने वाला रूप, एक बोर होने वाला रूप, एक अहंकार का रूप, एक डर का रूप, एक लालच का रूप, एक ईर्ष्या का रूप, एक नफरत का रूप, एक वासना का रूप और निराशा, ये दस मिलाकर रावण के दस चेहरे दिखाए गए। रावण रा राक्षस के लिए आता है, वन जंगल के लिए आता है, सभी राक्षस एक साथ दिखाने हैं तो रावण के दस चेहरे दिखाए गए। माता के दस हाथ दिखाए गए तो रावण के दस चेहरे दिखाए गए कि सभी रूप एक साथ देखने हैं। राक्षसों का राजा रावण, तो वह भी वही प्रतीक है कि ये हमारे अंदर है, ये दस चेहरे हमारे अंदर काम कर रहे हैं।
और हमें नाभि पर प्रहार करना है। तो पता चला कि हमारे अंदर के मन के चेहरे दिखाने के लिए, समझाने के लिए खंडित करके बताया, तोड़ तोड़ कर बताया। एक साथ बताते हैं तो नहीं समझ में आता, तो फिर दूसरा पहलू समझाने के लिए दूसरा राक्षस, रक्त गिरता है, नया कर्म बनता है, इसके दिखाने के लिए और एक नया राक्षस, ये रक्त बीज है, शुंभ है, निशुंभ है। शुंभ निशुंभ क्या है? मन के किस तरह के दो रूप, कोई अच्छा लगता है तो चाहिए, बुरा लगता है तो नहीं चाहिए। जो अच्छा लगता है वो लाने के लिए और कोशिश और प्रयास, और जो बुरा लगता है उसको भगाने का प्रयास। दुख आया तो ये भागे, सुख आया तो ये रहे, उसको पकड़ने का प्रयास। सुख पकड़ने का प्रयास, संघर्ष, दुख को भगाने का संघर्ष, संघर्ष ही होता है। ये राक्षसों के साथ, असुरों के साथ संघर्ष ही होता है। सुर कभी भी ठीक से नहीं बैठता असुरों के साथ, उनको मारना ही है तो सुर ठीक होता है, ताल ठीक होती है।
अहंकार रूपी असुर पर विजय कैसे प्राप्त करें?
तो क्या बताया गया कि एक ही चीज है, अहंकार मन का बड़ा रूप, रावण का बीच का चेहरा, अहंकार जो बीच में आता है कि ये गर्दन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंसान के अंदर जो अहंकार है, थोड़ी थोड़ी बात पर हर्ट हो जाता है, दुखी हो जाता है, इसने ऐसा कह दिया, घंटों सोचते रहता है। कोई मेरे बारे में ऐसा न सोचे, इमेज का ख्याल होता है। तो उसको बताया जाता है कि इसके पीछे क्या कारण, जरा देखो तुम किस चीज को बचाना चाहते हो, रावण के किस चेहरे को बचाना चाहते हो। तो सभी मन के रूप आपको बताए और उन पर राक्षसों के नाम बताए गए। ये शुंभ निशुंभ क्या है, मन की इस प्रवृत्ति को समझाने के लिए, रावण के दस चेहरे इन इन बातों को बताने के लिए। दुर्योधन ये बात समझाता है, कंस से ये बात पकड़ में आती है, हिरण्यकश्यप से ये बात सामने आती है। अच्छा, तो ये हमें समझाने के लिए इतने किरदार बन गए। हकीकत में तो एक ही राक्षस है, वो मन, जिसके ये सारे रूप। तो जो प्रबल है उस पर काम किया जाए, अहंकार बीच में है उसे गिराया जाए। उसे गिराने के लिए नौ दिनों का प्रण किया जाता है। नौ दिन के लिए लोग तैयारी करते, पहले दिन ही अपने नाम का सातु बोते हैं। घट स्थापना में घट का अर्थ मटका होता है, वो रख दिया जाता है, हरी पत्तियां आती है उस सातु से, वो अपने नाम का डालना अपने अहंकार को गिराने के लिए, अपने नाम का यानी वो अहंकार, नाम का नशा जो क्या है, अहंकार का नशा है कि अभी हमने अपने नाम का डाला है, यानी अब ये मरेगा।
अपने नाम का डाला है, यानी ये अहंकार अब मरेगा। नौ दिन के अंदर अगर सही ढंग से युद्ध हुई तो आंतरिक युद्ध है ये, वरना बाहर का कर्मकांड ही समझ लेंगे। नौ दिन में ये होना चाहिए और नौ दिन याद रहे। कैसे याद रहेगा? तो फिर कोई कलाई में धागा बांध लेता है। कर्मकांड ऐसे ही बनते जाते कि अभी इसमें ये कर डालो, इसमें ये कर डालो, ताकि याद रहे। बाकी दिनों में तो धागा नहीं होता, नवरात्रा में है तो अभी याद आएगा, जब भी देखोगे तो याद आएगा कि मैं युद्ध में हूं। घट स्थापना की यानी घोषणा, युद्ध की घोषणा हुई, यलगार हुई कि अब युद्ध होगी और हमें जीतना है, सही ढंग से कार्य करना है। याद रहे तो फिर लोगों ने बहुत कुछ किया। कोई बाल बढ़ाता है उन दिनों पर, शेविंग नहीं करता है उन दिनों, चप्पल नहीं पहनता। ये सब क्या है कि प्रतिपल संसार में भी जा रहे हैं, दुकान पर भी जा रहे हैं, बिना चप्पल जा रहे हैं, तो याद तो आने ही वाला है ना। कुछ अलग लग रहा है, कुछ अलग महसूस हो रहा है। वैसे तो चप्पल पहनकर ही, शूज पहनकर ही निकलते हैं। नौ दिनों में कितना बड़ा रिमाइंडर है, कितनी याद आने वाली है, बार बार याद आएगी। अगर सही निमित्त बनाया है तो, अगर सही अर्थ पता है तो आनंद आएगा कि युद्ध चल रही है, जागरण चल रहा है। युद्ध में कैसे सो सकते? युद्ध में सो नहीं सकते। जागरण चलता रहे, होश बना रहे, एक एक रावण का रूप देखें, संसार में जाकर हर रूप देखें, हर राक्षस को देखें, तो सही समझ हमारे सामने आए कि हमें कैसे काम करना है। समझ के द्वारा राक्षसों को समझना है।
सत्य की समझ को बढ़ाने की इस यात्रा को जारी रखते हुए नवरात्र उत्सव कैसे मनाएं और मन के विकारों पर विजय कैसे प्राप्त करें, इस संदेश का दूसरा भाग हम अगले वीडियो में सुनेंगे। धन्यवाद। SIRSHREE द्वारा दिया गया यह संदेश Tejgyan का केवल परिचय मात्र है, Tejgyan नहीं। Tejgyan SIRSHREE महा आसमानी परम ज्ञान शिविर में प्रदान करते हैं। इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं। इस विषय को और अधिक विस्तार से समझने के लिए आप इन पुस्तकों का भी लाभ ले सकते हैं। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और साथ ही Happy Thoughts चैनल को सब्सक्राइब करें। इस संदेश के बारे में अपने विचार, अभिप्राय जरूर शेयर करें या आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है mail at the rate Tejgyan dot com.